हमारे सभी दर्शकों को सादर प्रणाम, जय श्री कृष्ण। आज हम गुरु के बारे में एक छोटी सी जानकारी समझेंगे कि गुरु किस प्रकार से वैवाहिक समस्या बना सकता है। वैसे तो आश्चर्य की बात है कि जो गुरु विवाह कराता है वही गुरु विवाह में बाधक भी हो सकता है। तो हमारे ज्योतिष शास्त्र में गुरु के बारे में भी स्पष्टतया लिखा है कि गुरु किन परिस्थितियों में बाधक होता है। गुरु हमेशा शुभ नहीं होता है, इस बात को आप समझ लें। गुरु कुछ परिस्थितियां हैं उनमें नुकसान देने वाली स्थिति में भी होता है। हमारे ज्योतिष शास्त्र में गुरु से हम संतान के बारे में जानते हैं। संतान का कारक गुरु है, धन का कारक गुरु है, एक लड़की की कुंडली में पति का कारक गुरु है, सौभाग्य का कारक गुरु है, भाग्य का कारक गुरु ही है, और आय जो है आमदनी उसका कारक भी गुरु है। और दूसरा भाव, पांचवा भाव, ग्यारहवा भाव, ये तो इसके विशेष भाव हैं ही। सप्तम भाव का भी कारक होता है। तो इन चार भावों का कारक गुरु विशेष है ही, नवम भाव का भी कारक है। लेकिन आज हम गुरु की एक ऐसी स्थिति समझेंगे जिसमें गुरु नुकसान देता है और व्यक्ति परेशान हो जाता है, उसका विवाह नहीं हो पाता है, उसमें समस्याएं रहती हैं। तो कौन-कौन सी ऐसी स्थितियां हैं उसके बारे में आज चर्चा करेंगे। इससे पूर्व भी मैंने विवाह योग, विवाह के मुहूर्त, विवाह में देरी आदि अनेक जानकारियां इस चैनल के माध्यम से दी है। यदि आपने वो वीडियो नहीं देखे हैं तो अवश्य देखें। और यदि आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, यहाँ पर नीचे सब्सक्राइब का लाल बटन है, इसे दबाएं ताकि जो भी सूचनाएं इस चैनल के माध्यम से या जो भी जानकारियाँ आने वाले समय में भी दी जाएगी आप तक समय पर पहुंच पाएगी यदि इस चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। तो शुरू करते हैं आज का विषय, गुरु किस प्रकार से बाधक बनता है। तो सबसे पहली स्थिति तो आप यहाँ पर कुंडली देखें और आपको अपनी लग्न कुंडली ही खोलकर देखनी होगी, अन्य कोई भी कुंडली खोलकर नहीं देखनी होगी। तो हमारे शास्त्रों में लिखा है कि गुरु यदि दूसरे भाव में, पांचवें भाव में, सातवें भाव में और ग्यारहवें भाव में, ध्यान से देखें, कुंडली का दूसरा भाव, पांचवा भाव, सातवां भाव और ग्यारहवां भाव, इन भावों में अकेला बैठा हो, अकेला, उसके साथ कोई भी ग्रह नहीं होना चाहिए। और ऐसी स्थिति में इन भावों में अन्य किसी ग्रह की दृष्टि ना पड़े तो इन भावों में गुरु समस्या देता है। इन भावों से संबंधित जो योग बनने चाहिए वे समय पर नहीं बनते हैं। जैसे कि कुंडली का दूसरा भाव धन, कुटुंब, वाणी का भाव है, तो धन की वृद्धि होना, कुटुंब की लाभ वाली स्थिति और अन्य स्थितियां, वहां पर गुरु अकेला बैठा हुआ है दूसरे भाव में तो समस्या देता है। पंचम भाव में भी गुरु यदि अकेला बैठा हुआ है तो संतान संबंधित समस्याएं रहती है। संतान तो हो जाती है मान लीजिए, लेकिन संतान से जितना लाभ मिलना चाहिए या सुख मिलना चाहिए नहीं मिल पाता है। इसी प्रकार से ग्यारहवें भाव में भी गुरु बैठा हो, अकेला हो तो समस्या देता है, लेकिन ग्यारहवें भाव में गुरु उतनी समस्या नहीं देता है जितना कि यह पांचवें भाव में, सातवें भाव में, दूसरे भाव में देता है। तो इसी प्रकार से आपकी कुंडली का जो सातवां भाव है उसमें यदि गुरु अकेला बैठा हुआ है तो ऐसी स्थिति भी विवाह में बाधक वाली स्थिति बनती है। अनेक बार हम देखते हैं कि सप्तम भाव में गुरु बैठा हुआ है, यह तो अच्छी स्थिति है, लेकिन उसके बाद भी जातक परेशान हो जाता है, चाहे लड़का हो चाहे लड़की, उसका विवाह नहीं हो पाता है। तो सप्तम भाव में अकेला गुरु बैठा हो यदि आपकी कुंडली में या किसी भी कुंडली में, आपके परिवार में ऐसी कोई संतान है जिसकी कुंडली में इस प्रकार का योग है और भविष्य में उसके विवाह में समस्या ना आए, इसलिए आप समय पर ही जाग जावें। गुरु यदि कुंडली में सप्तम भाव में अकेला है तो ऐसी स्थिति में भी व्यक्ति पेशोपेश में पड़ जाता है। अनेक बार ऐसी स्थितियां बनती है कि वह विचारणीय स्थिति में आ जाता है और जब विवाह की बात होती भी है तो बहुत ज़्यादा सोचता है और उस सोचने सोचने में ही समय निकल जाता है। बहुत सी बार तो बहुत ज़्यादा समय भी हो जाता है, अधिक उम्र होने के बाद भी विवाह नहीं हो पाता है। और विशेष सूत्र यह है कि यदि कुंडली में सप्तम भाव में स्थिर राशियों पर गुरु हो, सबसे बड़ी बात, अब स्थिर राशियां कौन-कौन सी होती है? तो सप्तम भाव में यदि दो का अंक लिखा हो, पाँच का अंक लिखा हो, आठ का अंक लिखा हो और ग्यारह का अंक लिखा हो, ऐसी स्थिति में सप्तम में स्थिर राशियां होगी। वृषभ राशि, सिंह राशि, वृश्चिक राशि और कुंभ राशि, ये चार राशियां जो है ये स्थिर राशियां कहलाती हैं। और यदि सप्तम भाव में दो का अंक लिखा हुआ है और गुरु बैठा हुआ है, यदि पाँच का अंक सिंह राशि है और गुरु बैठा हुआ है, यदि आठ नंबर वृश्चिक राशि सप्तम भाव में है, गुरु बैठा हुआ है सप्तम भाव में अकेला, या कुंभ राशि है सप्तम भाव में और गुरु अकेला बैठा हुआ है, ऐसी स्थिति में भी हमने अनेक कुंडलियों में देखा है व्यक्ति के विवाह में देरी होती है। यदि अकेला है तभी यह स्थिति बनती है। एक स्थिति और है कि गुरु के साथ शुक्र भी यदि सप्तम भाव में बैठा हो, यह योग अलग है, लेकिन गुरु शुक्र दोनों का योग यदि सप्तम भाव में हो तब भी विवाह में देरी हमने अनेक कुंडलियों में देखी है। लेकिन आज का विषय है केवल गुरु। यदि आपकी या आपके परिवार में किसी की भी कुंडली में सप्तम भाव में गुरु है और विवाह नहीं हो रहा है, तो ऐसी स्थिति में आप विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करें या कोई जानकार पंडित हो उनसे विष्णु सहस्त्र नाम के जाप करवावें। इसके साथ ही आजकल तो यूट्यूब पे सारी सुविधाएं उपलब्ध है। यदि कोई विष्णु सहस्त्र नाम का वीडियो आप देखते हैं तो उसे अवश्य देखें, रोज उसे सुनें, उससे आपको लाभ मिलेगा। गुरुवार के दिन व्रत करेंगे और गुरु का दान करेंगे। किसी गाय को चना गुड़ खिलाएंगे, पीली चने की दाल और गुड़ खिलाएंगे, तब भी आपको लाभ मिलेगा। और किसी ब्राह्मण को कभी-कभी गुरुवार के दिन भोजन कराएंगे, तब भी आपको लाभ मिलेगा। कोई संत है, ऋषि है और आपके शहर में आया हुआ है, उसकी सेवा करेंगे, तब भी आपको लाभ मिलेगा। यदि कोई धार्मिक पुस्तक है उसका दान करेंगे, तब भी आपको लाभ मिलेगा। यदि छोटे-छोटे बच्चे हैं, स्कूल में पढ़ते हैं, उनके पास सुविधा नहीं है, उनको कॉपी किताब देते हैं, तब भी आपको लाभ मिलेगा। तो ये सारी उपाय वाली प्रक्रियाएं आप करेंगे तो यह गुरु आपको लाभ अवश्य देगा। सप्तम में अकेला गुरु शुभ नहीं होता है, इसे कहते हैं स्थान हानि करो जीव। तो गुरु के लिए तो वैसे भी लिखा है कि गुरु जिस स्थान पर बैठता है उस स्थान की हानि करता है। तो गुरु वैसे भी किसी भी भाव में अकेला बैठा हो तो ज़्यादा नुकसान करता है, उसके साथ में कोई प्लेनेट हो तो उतना नुकसान नहीं करता है। गुरु जहाँ देखता है उस भाव की वृद्धि अवश्य करता है। यदि लग्न में गुरु है यदि ग्यारहवें भाव में गुरु है, यदि तीसरे भाव में गुरु है, ऐसी स्थिति में सप्तम भाव पर उसकी दृष्टि शुभ रहती है, वहाँ पर समस्या नहीं देता है। लेकिन सप्तम में ही गुरु बैठ जाए तो उसे कहते हैं स्थान हानि करो जीव। जीव का अर्थ है गुरु। हमारे शास्त्रकारों ने गुरु को जीव भी लिखा है। आप पुस्तकों में पढ़ेंगे तो बहुत से स्थानों पर जीव शब्द लिखा हुआ है, इसका सीधा अर्थ है गुरु। तो वहाँ जीव को गुरु समझना है। गुरु यदि इन भावों में, चार भाव तो मैंने बताए ही हैं, भाग्य स्थान में भी हमने देखा है कि उच्च का गुरु बैठा हुआ है और व्यक्ति को दशा भी चल रही है गुरु की, लेकिन जितना लाभ मिलना चाहिए नहीं मिल पाता है। पिता से भी जितना सपोर्ट मिलना चाहिए नहीं मिलता है। तो सप्तम भाव में भी गुरु यदि अकेला बैठा हुआ है तो उसके उपाय करेंगे तो शीघ्र लाभ मिलेगा। तो यदि यह वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तो आने वाले समय में सभी जानकारियाँ समय पर मिल पाएगी। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।